हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है ABC COACHING यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में क्लास नाइन्थ सब्जेक्ट मैथमेटिक्स यानी गणित विषय का आंसर की देखने वाले हैं, जो कि आज आप लोगों का एग्जाम हुआ है और I hope कि आप लोगों का एग्जाम जो है काफ़ी मस्त और ज़बरदस्त गया होगा। तो चलिए बच्चों, कॉपी में आप लोग जो है मिलान कर लीजिए और पता कीजिए कि आपका कितना जो है सही आंसर हुआ है, कितना आप लोगों का गलत हुआ है, और मुझे कॉमेंट करके भी जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करेंगे। तो देखिए बच्चों, सबसे पहला सवाल दिया गया है कि रूट पाँच एक संख्या है, तो रूट पाँच क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। ऑप्शन दो जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल देखिए दो नंबर दिया गया है कि रूट दो और रूट तीन के बीच एक अपरिमेय संख्या है, तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा रूट सिक्स अपरिमेय संख्या है। ठीक है, ऑप्शन दो जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि निम्न में किसका दशमलव प्रसार शांत होगा, तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो नौ बट्टा दो। ठीक है, इसका आप लोग सोल्यूशन भी यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए अगला सवाल देखिए चौथा नंबर दिया गया है कि एक बट्टा रूट तीन के हर परिमेयकरण करने पर प्राप्त संख्या, तो बच्चों इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन रूट तीन बट्टा तीन होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल पांच नंबर है कि निम्न में से कौन बहुपद होगा, तो इसका आंसर दोस्तों दो नंबर आंसर सही होगा, एक्स स्क्वायर प्लस रूट दो। ठीक है, इसका आंसर यही होगा। चलिए अगला सवाल छठा नंबर दिया गया है कि बहुपद थ्री एक्स माइनस दो का शून्यक होगा, तो इसका आंसर आएगा दो बट्टा तीन, ऑप्शन तीन इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल सातवां नंबर है कि वाई प्लस टू का होल स्क्वायर के प्रसार में y का गुणांक होगा, तो यहाँ पे जरा ध्यान दीजिए दोस्तों, इस सॉल्यूशन को आप अच्छे से देख लीजिए। तो इसमें क्या है, y का गुणांक जो निकलता है वो चार होगा, तो ऑप्शन जो है तीन इसका सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आठवां नंबर है कि six x square minus sorry plus five x minus six का गुणनखंड होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा two x plus three into three x minus two, option number दो इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट जो है नौ नंबर दिया गया है कि माइनस एक और माइनस दो किस चतुर्थांश में स्थित है, तो इसका आंसर आएगा यह जो है तृतीय चतुर्थांश में जो है स्थित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है तीन इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला सवाल दसवां नंबर है कि निर्देशांक माइनस दो चार का भुज है, तो देखिए बच्चों मैंने बताया था कि एक्स वाला जो होता है वो भुज कहलाता है और वाई वाला कोटि कहलाता है। ये एक्स जो है दो है तो माइनस दो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा माइनस एक, एक नंबर हो जाएगा माइनस दो। ठीक है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। अगला सवाल ग्यारह नंबर है कि समीकरण माइनस दो प्लस थ्री वाई बराबर छः की तुलना A x plus B y plus c बराबर जीरो से करने पर ए बी एवं सी का मान होगा, तो बच्चों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, ए बराबर माइनस दो, बी बराबर तीन और सी बराबर माइनस छः। ठीक है, ऑप्शन तीन जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है, अगला सवाल ग्यारह बारह नंबर है, कहता है समीकरण ग्यारह नंबर मैंने बताया कि नहीं बताया, आप मुझे कमेंट करके बताना। हाँ ग्यारह नंबर मैं बता चुका हूं। चलिए बारह नंबर की ओर चलते हैं। तो बारह नंबर दिया गया है कि समीकरण x plus two Y बराबर छः का एक हल होगा, तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा दो दो। ठीक है, ऑप्शन एक इसका सही आंसर होगा, आप हल यहाँ पर भी देख सकते हैं। चलिए अगला सवाल तेरह नंबर है कि यदि बिंदु तीन चार समीकरण थ्री वाई बराबर ए एक्स प्लस सेवन के आलेख में एक स्थित है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसका सोल्यूशन भी मैं करके बता दिया हूँ, तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच बट्टा तीन। ठीक है, ऑप्शन तीन जो है इसका सही आंसर होगा।
अगला सवाल चौदह नंबर ध्यान देंगे तो सवाल है कि वे आधारित वे आधारभूत तथ्य जो सिद्ध किए बिना ही सत्य मान लिए जाते हैं उसे कहलाते हैं, उसे हम लोग अभिगृहित कहते हैं। ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल दोस्तों यहाँ पे जरा ध्यान देंगे, पंद्रह नंबर दिया गया कि पचपन डिग्री का पूरा कोण होगा। दोस्तों पूरक का मतलब होता है दो कोणों का योग जो है नब्बे डिग्री। ठीक है, तो एक कोण पहले से दिया हुआ पचपन, तो दूसरा क्या हो जाएगा पैंतीस डिग्री हो जाएगा। ऑप्शन दो इसका सही आंसर हो गया। अगला सवाल सोलह नंबर है कि यदि किसी त्रिभुज का एक कोण एक सौ तीस डिग्री है तो अन्य कोणों के समद्विभाजकों के बीच का कोण होगा, तो इसका आंसर होगा पचास डिग्री। ऑप्शन नंबर जो है वन इसका सही और सटीक आंसर होगा। अगला सवाल यहाँ पे सत्रह नंबर है कि यदि आकृति में आकृति में यदि ए बी समांतर जो है ए बी समांतर डी ई है, ठीक है, ए बी समांतर डी ई है, कोण ए बी सी बराबर सॉरी बी ए सी बराबर जो है पैंतीस डिग्री है और कोण ए सी डी ई बराबर तिरपन है, तो कोण डी सी ई बराबर होगा। तो दोस्तों इसका सोल्यूशन मैं यहाँ पे निकाल के बता दिया हूँ, तो इसका आंसर हो जाएगा बिरानवे डिग्री। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर होगा। ठीक है, इसको आप लोग मिलान कर लीजिए, सत्रह का ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर होगा। अगला सवाल अठारह नंबर दिया गया कि यदि ए बी बराबर जो है पी क्यू, बी सी बराबर क्यू आर और सी ए बराबर आर पी है तो इसका क्या होगा, तो हो जाएगा दोस्तों त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम हो जाएगा। ठीक है, सर्वांगसम त्रिभुज पी क्यू आर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका सही व सटीक आंसर होगा। ठीक है, अगला सवाल 19 नंबर ध्यान देंगे, दिया है कि त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर बी सी है और कोण बी बराबर जो है 70 डिग्री है, तो कोण ए होगा, तो कोण जो ए है वो 55 डिग्री होगा। ऑप्शन तीन इसका राइट आंसर होगा। और 19 का 20 नंबर सवाल दिया गया है कि त्रिभुज डी ई एफ में कोण डी बराबर जो है कोण एफ है और ई एफ बराबर चार सेंटीमीटर है, तो डी एफ बराबर पाँच सेंटीमीटर है, तब डी ई का मान होगा। तो डी ई का लंबाई ज्ञात करना है दोस्तों, यहाँ पे डी ई का लंबाई मैंने ज्ञात करके आप लोगों को बता दिया है, तो इसका आंसर होगा तीन सेंटीमीटर। ऑप्शन दो जो है इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल इक्कीस नंबर है, कहता है त्रिभुज एबीसी के लिए निम्न में से कौन सा सत्य है। तो दोस्तों मैंने आपको पहले भी कहा था कि A B plus B C बराबर होता है ए सी। ठीक है, तो ये जो होता है दोनों का वर्ग, ठीक है, इसका क्या होता है दोनों का जो वर्ग होगा ना, यानी कि दोनों का वर्ग बराबर एसी होता है, तो इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। ठीक है, इसको आप लोग कर लीजिएगा, ये समकोण त्रिभुज में होता है, इसको आप लोग मिलान कर लीजिए। अगला सवाल बाईस नंबर है कि निम्न में किसमें दोनों विकर्ण बराबर होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा आयत। ठीक है, चलिए बाईस का ऑप्शन तीन हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न तेईस नंबर है कि एक चतुर्भुज के तीन कोण जो है पचहत्तर, नब्बे और पचहत्तर डिग्री है, तो इसका चौथा कोण होगा, तो इसका आंसर होगा एक सौ बीस डिग्री, ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अगला सवाल चौबीस है नंबर है कि निम्न आकृतियों में से किसमें आप एक ही आधार पर एक ही समांतर रेखाओं के बीच बने दो बहुभुज प्राप्त करेंगे। तो बहुभुज प्राप्त करने के लिए यहाँ पे कह रहा है बच्चों, तो बच्चों यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। ठीक है, इसको आप लोग आकृति मिलान कर लीजिए। अगला सवाल यहाँ पे देखते मैं आपको बता देता हूँ कि चौबीस का एक नंबर इसका जो है सही आंसर होगा। पच्चीस नंबर सवाल दिया गया है कि त्रिभुज एबीसी में बिंदु डी बी सी का मध्य बिंदु है और बिंदु ई जो है वो ए ए डी का जो है मध्य बिंदु, बिंदु बिंदु ई जो है वो ए डी का मध्य बिंदु है, तो जो है त्रिभुज डी बी ई डी का बराबर होगा, तो बी डी का फॉर्मूला होता है वन बट्टा फोर एरिया ए बी सी, ठीक है, इसको ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर होगा। पच्चीस का ऑप्शन एक इसका सही आंसर होगा। छब्बीस नंबर सवाल दिया गया आकृति में जो दिया गया है इसका जो आकृति होगा तो इसका आंसर हो जाएगा छब्बीस का जो है ऑप्शन चार इसका सही आंसर होगा पैंतालीस डिग्री, ठीक है। चलिए सत्ताईस नंबर देखिए, सत्ताईस नंबर दिया गया है कि अर्धवृत्त का कोण होता है, तो अर्धवृत्त का कोण जो है समकोण होता है, ऑप्शन तीन इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल अट्ठाईस नंबर है कि आकृति में जो है ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है और कहता है कि कोण डी का मान वह सत्तर डिग्री है, तो कोण बी का मान ज्ञात करना है, तो कोण बी का मान जो होगा दोस्तों यहाँ पर जाएगा एक सौ दस डिग्री, ठीक है, ऑप्शन जो है दो इसका सही आंसर होगा, ठीक है, इसको मिलान कर लीजिए। अगला सवाल अट्ठा उनतीस नंबर है कि पटरी और प्रकार की सहायता से जो है किसका कोण रचना संभव नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा चालीस डिग्री, ऑप्शन बी दो जो है इसका आंसर होगा, उनतीस का दो नंबर सही होगा। तीस नंबर दिया गया है कि दो रूट तीन सेंटीमीटर भुजा वाले समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो क्षेत्रफल इसका निकल जाएगा तीन दशमलव चार नौ छः सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर होगा, तीस का तीन नंबर। अगला सवाल इकतीस नंबर है कि पंद्रह सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर और पच्चीस सेंटीमीटर भुजा वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा, तो इसका आंसर आएगा डेढ़ सौ सेंटीमीटर स्क्वायर, ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल है कि एक घनाभ जिनकी लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, चौड़ाई दस सेंटीमीटर, ऊंचाई बीस सेंटीमीटर है, तो ये इसका जो है आ, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करनी है, तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल जो इसका ज्ञात करेंगे तो इसका आंसर आएगा तेरह सौ सेंटीमीटर स्क्वायर, ऑप्शन नंबर तीन जो है सही आंसर होगा बत्तीस का। अगला सवाल तैंतीस नंबर है कि एक गोला जिसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर है तो पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल इसका आंसर निकलेगा ऑप्शन नंबर एक तीन छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, इसको आप लोग मिलान कर लीजिए। अगला सवाल चौंतीस नंबर दिया गया है, कहता है कि एक शंकु जिसकी त्रिज्या जो है सात सेंटीमीटर है और तिर्यक जो है ऊंचाई दस सेंटीमीटर है, तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो मैंने यहाँ पे आपको सॉल्व करके भी बताया हुआ है, आंसर निकाल के दिया है, तो इसका आंसर हो जाएगा दो सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर, ऑप्शन एक इसका सही आंसर होगा चौंतीस नंबर का। अगला सवाल पैंतीस नंबर है कि एक शंकु जिसकी ऊंचाई सात सेंटीमीटर है और त्रिज्या छह सेंटीमीटर है, तो आयतन क्या होगा, तो दोस्तों इसका आंसर आएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि यहाँ पे हमने आयतन निकाल के भी आप लोगों को बताया हुआ है, ठीक है, तो इसका जो ऑप्शन जो है चार इसका सही आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं। चलिए अगला सवाल छत्तीस नंबर है कि एक घनाभ जिसकी लंबाई जो है छः मीटर, चौड़ाई पाँच मीटर और ऊंचाई चार दशमलव पाँच मीटर है, तो इसका आयतन होगा, तो इसका आंसर होगा तीन एक सौ पैंतीस मीटर क्यूब, ठीक है, ऑप्शन दो इसका आंसर होगा छत्तीस नंबर का। अगला सवाल सैंतीस नंबर है, कहता है आंकड़े में जो आंकड़ा ये दिया गया है, कहता है इसकी बारंबारता क्या होगी, तो दोस्तों इसका बारंबारता पाँच होगा, ऑप्शन दो इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल जो है अड़तीस नंबर है, कहता है मिलान चिन्ह की बारंबारता, तो यहाँ पर देखिए मिलान चिन्ह जो है कितना ग्यारह है, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर होगा, ठीक है, अड़तीस का ऑप्शन तीन राइट होगा। अगला सवाल उनचालीस नंबर है, कहता है आंकड़े का माध्यक क्या होगा, तो जो आपका यहाँ आंकड़ा दिया गया इसका माध्यक निकालें तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा दस, ठीक, इसको आप लोग मिलान कर लीजिए। अगला सवाल जो है चालीस नंबर दिया गया, कहता है एक सिक्कों को जो है एक सौ बार उछालने पर पट जो है साठ बार जो है प्राप्त होता है, तो इसकी चित की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे चित की प्रायिकता नहीं ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पे ये क्या क्या कह रहा है बच्चों, यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे पट जो निकाला गया है, ठीक है, पट जो है वो कितना है साठ बार, तो यहाँ पे चित कितना निकलेगा, तो चित चित निकलेगा चालीस ना। तो अब कहता है चित की प्रायिकता, चित की प्रायिकता निकालेंगे तो कितना होगा चालीस बटा एक सौ, तो ऑप्शन नंबर जो है दो इसका सही आंसर होगा। तो दोस्तों इस तरीके से जो है गणित विषयों का जो है मैंने कंप्लीट आप लोगों का सोल्यूशन बता चुका हूँ, कंप्लीट जो आप लोगों का आंसर दे चुका हूँ, एकदम सही और सटीक आंसर बताया हूँ। इसको आप लोग मिलान कर लीजिए और पता कीजिए कि आपका कितना आंसर जो है सही हुआ है, और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।